Hello everyone, जय हिंद। Welcome to Jha Sir Academy for I A S. Guys, यहाँ पे आपको सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन कराई जाती है और हेल्प की जाती है कि आपको किस तरीके से प्रिपेयर करना है। यहाँ पे आपको आपकी प्रिपरेशन को एनहांस करने के लिए कुछ फ्री कंटेंट्स प्रोवाइड किए जाते हैं आपकी प्रिपरेशन के लिए। कहाँ पे आपको यूट्यूब प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। आप यूट्यूब पे जब जाएंगे तो आपको वहाँ पे वेरियस प्लेलिस्ट अवेलेबल होंगी, जहाँ पे आपको जो डेली करंट अफेयर्स के लेक्चर्स अपलोड किए जाते हैं आपको उनकी प्रॉपर तरीके से प्लेलिस्ट अवेलेबल होगी। उसी के साथ साथ आपको मंथली प्लेलिस्ट भी मिलेगी करंट अफेयर्स की और ईयरली प्लेलिस्ट भी मिलेगी। और साथ ही जो करंट अफेयर्स डेली बेसिस पे आप लोगों को प्रोवाइड किए जाते हैं उन्हीं की फ्री ऑफ कॉस्ट आपको पीडीएफ्स भी दी जाती है हमारे टेलीग्राम चैनल पे। सो गाइज, अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो तुरंत डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे आपको लिंक प्रोवाइडेड होगा जहाँ से आप हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ से आप हमारी सारी पीडीएफ्स का एक्सेस ले सकते हैं। और उसी के साथ साथ गाइज, आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया है मेंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस का। आपको आपके लिए डेली बेसिस पर एनालिसिस किया जाता है और उसकी आप लोगों को प्लेलिस्ट प्रोवाइडेड है हमारे यूट्यूब चैनल पे ही, अलग अलग पेपर में प्रोवाइडेड है आप लोगों के कन्वीनियंस के लिए G S one, G S two, G S three and G S four की। उसी के साथ साथ आप लोगों के लिए जी एस के अलग अलग सब्जेक्ट्स की भी प्लेलिस्ट अवेलेबल है। इकोनॉमिक्स है, जैसे सी सैट की आप लोगों के पास प्लेलिस्ट होगी और history की भी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी जो कि बिल्कुल फ्री होगी, वो आपको यूट्यूब पे ही अवेलेबल होगी। और इन्हीं प्लेलिस्ट में साथ ही साथ नए नए कंटेंट्स भी रेगुलर बेसिस पे ऐड ऑन किए जाएंगे, जिसके लिए आप लोगों को Jha Sir Academy को रेगुलरली फॉलो करना है और अपनी प्रिपरेशन को एनहांस करना है, राइट। और उसी के साथ साथ गाइज कुछ पेड कोर्सेज भी हैं जो आप लोगों के लिए लाए गए हैं Jha Sir Academy for I A S के द्वारा, जो जिन पेड कोर्सेज को Jha Sir खुद पर्सनली मेंटोर करते हैं, खुद उसको रिलेट करते हैं। जैसे कि जी एस का प्री प्लस मेंस बैच है गाइस, बिल्कुल ज़ीरो से तैयारी करवाई जा रही है, Jha Sir खुद तैयारी करवाते हैं, पर्सनल गाइडेंस आपको दी जाती है, प्रॉपर तरीके से आपको अटेंशन प्रोवाइड की जाती है और बिल्कुल बेसिक से आपको तैयारी करवाई जा रही है आपकी प्रिपरेशन को एनहांस करने के लिए, राइट। तो आप इन कोर्सेज को भी ज़रूर ज्वाइन कीजिए। जैसे कि एक मेंस का भी आंसर राइटिंग का टेस्ट सीरीज बैच चल रहा है और प्रीलिम्स का भी टेस्ट सीरीज कोर्स चल रहा है गाइज, जो आपको हमारी ऐप पे टेस्ट सीरीज प्रोवाइड की जाएंगी। टेन थाउजेंड क्वेश्चंस की आपको प्रैक्टिस कराई जाएगी। वो टेन थाउजेंड क्वेश्चंस आपको कहाँ पे अवेलेबल होंगे? Jha Sir Academy for I A S की वेबसाइट पे भी अवेलेबल है और हमारा एक ऐप भी है Jha Sir Academy for I A S, आप अगर डालेंगे तो प्ले स्टोर से आपको वो ऐप मिल जाएगी, आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पे आपको प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज़ का एक्सेस भी मिल जाएगा और उसी के साथ साथ इतनी बेहतरीन ऐप है कि आपको वहाँ पे स्टडी टूल्स भी अवेलेबल हैं कि आपकी जो स्टडी है आप उसको ट्रैक कर सकते हैं कि आप कितना टाइम इफेक्टिवली स्टडी कर रहे हैं। तो इस ऐप को गाइस ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, डाउनलोड कीजिएगा और वेबसाइट भी अवेलेबल है, उस वेबसाइट पे भी आप जाके सब कुछ एक्सेस कर सकते हैं जो कि ऐप पे अवेलेबल है, right. So guys, Jha sir academy को रेगुलरली फॉलो करते रहिएगा।
Good morning to all of you. Am I audible? Please confirm कर दें। आप सभी का स्वागत है फिर से। नमस्कार, अभिनंदन, राधे राधे, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, जय श्री राम। कोई समस्या, कोई डाउट हो तो बता दीजिए, then I will continue, otherwise हम उसको आगे कंटिन्यू करते हैं। नमस्कार। देखिए, आज की कहानी हम शुरू करते हैं कल की कहानी के आगे, और मेरी आवाज़ आ रही है तो जरा मुस्कुरा कर गुड मॉर्निंग कह दे। कल मैंने आपको वेरी गुड मॉर्निंग, नमस्कार। देखिए, कल मैंने आपको ये बता दिया था कि किस तरीके से दिल्ली सल्तनत के डिसइंटीग्रेशंस के फलस्वरूप हम देखते हैं द जो रीजनल स्टेट्स हैं वो अपनी फ्रीडम की घोषणा कर देते हैं, and the freedom is going to declare by the different different states. ना ना केवल बंगाल के द्वारा स्वतंत्रता की घोषणा हो रही है, फ्रीडम की घोषणा कश्मीर और गुजरात में भी सुनाई दे रही है। और हमने ये देखा था कि किस तरीके से बहमनी और विजयनगर भी जो है अपने एक बड़े एम्पायर के फाउंडेशन रखते हैं, और ये फाउंडेशन रखी जा रही है जब एक वैक्यूम बन रहा है, और ये वैक्यूम या खाली स्थान बन रहा है दिल्ली सल्तनत में। जब भी यहाँ पर कोई कमज़ोर शासक होगा, कोई ना कोई यहाँ तो हम देखते हैं वो एम्पायर का डिसइंटीग्रेशन होगा, या हम देखते हैं कोई इन्वेड करने आएगा, we can see that कोई ना कोई झांकने आएगा। समझ में आया कि नहीं आया? नमस्कार, अभिनंदन है आज के इस एपिसोड में। आज हम बात करने वाले हैं आगे की सेक्शन की, और आगे हमने शायद देख लिया था कश्मीर, हमने देख लिया था। कश्मीर के बाद हमने देखा था जैनुल अबिदीन को कहा जाता है अकबर, कश्मीर का अकबर, उनके काम के द्वारा। जौनपुर हमने देख लिया था। जौनपुर मतलब भैया का शहर, और भैया कौन थे हमारे? मोहम्मद बिन तुगलक। ये भैया वही थे जिनको हम इतिहास में पागल राजा के रूप में जानते हैं, और इस तरीके से हमने जौनपुर की कहानी को समझा था। जौनपुर जो है दोबारा रिकैप्चर कर लिया जाता है, किसके द्वारा? लोधी डायनेस्टीज के द्वारा, लोधी वंश के द्वारा। जौनपुर को पूर्व का शिराज की संज्ञा भी दी गई है, that is the Shiraz of the Easterns, मतलब हम कह सकते हैं। And it was annexed by the Delhi Sultanate once again during the time of the Bahlol Lodi, Bahlol Khan Lodi के द्वारा यहाँ पर इसको रिस्टोर कर दिया जाता है। तो ये हम ऑलरेडी समझ चुके हैं। अब हम आ जाते हैं मालवा की ओर, और मालवा में यदि हम कहानी देखें तो मालवा जो है वो दिल्ली अलाउद्दीन खिलजी के टाइम से दिल्ली से जुड़ा हुआ था, और इनके बारे में भी हमने चर्चा की थी। इनकी कैपिटल है धार, जो धार बनाई जाती है दिलावर खान गौरी के द्वारा, और इन्हीं मालवा के रूलर्स में आता है एक Hoshang Shah. Hoshang Shah is nothing but that is Alp Khan, he was the son of the Dilawar Khan, और ये एक फाउंडेशन रखते हैं होशंगाबाद नाम के शहर की। यदि आप शायद मध्य प्रदेश से परिचित हैं तो Hoshangabad is very one of the that means that is one of the famous city of the famous city that is located near the bank of Narmada. और रिसेंटली यहाँ पर मध्य प्रदेश के सी एम ने जो है इस शहर का नाम नर्मदापुरम करने की घोषणा की है। और होशंग शाह जो हैं वो अल्पखान की कैपिटल टाइटल लेते हैं और मांडू को कैपिटल बनाते हैं। ये उनका मकबरा है जो संगमरमर की प्रारंभिक इमारतों में से एक था, ये हमने देख लिया है। होशंग शाह के बारे में और हमने क्या देखा था? And finally this area is conquered by the Akbar during the time of the fifteen sixty one, और पंद्रह सौ इकसठ वो समय होता है जब अकबर जो है अपनी फाउंडेशन रख रहा है। आगे बढ़ते हैं, दीदी के शहर, नाम है बंगाल, जहां चुनाव चल रहे हैं। ठीक है, तो अब हम बात करने वाले हैं बंगाल की, और बंगाल में क्या होने वाला है वो हम थोड़ा समझ लेते हैं। देखिए बंगाल की यदि हम बात करते हैं, बंगाल की थोड़ा सा बैकग्राउंड को हम जान लेते हैं। मैंने आपको पहले ही बोला है, जो भी दिल्ली में रह रहा है, जो भी रूलर जो दिल्ली में रूल कर रहा है, उसके लिए सबसे ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक बंगाल ही होता है। और दूसरा जो है वो है गुजरात। ठीक है, तो गुजरात भी है, लेकिन गुजरात अभी जो है हमारे पास ही है, that means B J P की गवर्नमेंट है तो ज़्यादा दिक्कत नहीं होती। ठीक है, लेकिन इतिहास गवाह रहा है कि जहां जहां दिल्ली सल्तनत में जो डिस्टेंस में जो एरिया है वो एम्पायर के लिए प्रॉब्लमेटिक ही रहे हैं। और बंगाल जो है वो क्या करता है, वो अपने आप को बार बार फ्री डिक्लेयर कर देता है। फ्री डिक्लेयर करने का उद्देश्य क्या होता है या उसका पीछे कारण क्या होता है, there is a long distance. ठीक है, long distance from the capital to the Bengal. Bengal और कैपिटल के बीच में बहुत ज़्यादा लंबी डिस्टेंस है और जब कभी हम देखते हैं कि यहाँ रिवॉल्ट होते हैं तो आर्मी को आने में टाइम लगता है जो सेंट्रल से आती है, क्योंकि यहाँ का जो सूबेदार होगा, यहाँ का जो मुक्ति होगा, यहाँ का जो बली होगा, वो क्या करता है, वो क्या करता है, अपने आप को फ्री डिक्लेयर कर देता है। जब तक यहाँ से सेंट्रल से फोर्स आती है तब तक क्या करता है, भाई हम तो मजाक कर रहे थे, it was it was a kind of the joke, Kapil Mishra का जोक हम कह रहे थे, ठीक है। और जैसे ये जो आर्मी है वापस चली जाती है और जैसे ही वापस चली जाती तो फिर ये रिवॉल्ट कर देते हैं, भाई हमारा मजाक जो है वो मजाक ना कहा जाए, ये तो जुमला था, ठीक है। तो ये तो इस तरीके से बातें की जाती हैं बंगाल में और ऐसा कई बार हुआ है, ठीक है। Even you can find out the Gujarat as well, same condition, same मजाक जो है, सेम जुमला जो है आपको गुजरात में भी देखने को मिलेगा जी। ये लेकिन गुजरात जो है, that means जुमला जो है <laughs> सॉरी ये जो जुमला है वो आपको अकबर के टाइम पे देखने को मिलेगा, जब अकबर यहाँ डबल कैंपेन करने आता है, ठीक है। पहली वाले में क्या होगा, खत्म हो जाएगा अकबर, ठीक है, अकबर खुश हो जाएगा, बोला ठीक है गुजरात जीत लिया, एक काम करते हैं फतेहपुर सीकरी बनाते हैं, Fatehpur that mean the victory victory city, ठीक है। और सेकंड वाले में क्या होता है, बोला सेकंड वाले में फिर आ जाता है। तो ये मजाक यहाँ भी चलेगा, यहाँ भी चलेगा। ओवरऑल आपको ये समझ में आ चुका होगा कंसेप्ट, ठीक है, सीधी सी बात है। और यहाँ की कहानी शुरू होती है बारह सौ छह के आसपास से। बारह सौ छह वो टाइम है जब दिल्ली सल्तनत जो है एक बच्चे की तरह है और वो अपनी फाउंडेशन रख रहा है, मतलब उसका जन्म हो रहा है, ठीक है। दिल्ली सल्तनत, this is a very young age of the Delhi Sultanate, और दिल्ली सल्तनत की शुरुआत यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। और दिल्ली सल्तनत के पहले हमने गौरी को देखा, गौरी के बहुत सारे गुलाम हैं, उन्हीं गुलामों में से एक है Muhammad bin Bakhtiyar Khilji. He is going to invade, he is going to invade in Bengal. वो बंगाल में आता है, रास्ते में आग लगाते हुए नालंदा में चला जाता है। गुड मॉर्निंग प्रियंका जी। और बंगाल में जब वो आता है तो यहाँ पर एक रूलर हैं जिनका नाम है सेन वंश के लक्ष्मण सेन, सुष्मिता सेन वाला सेन वंश आप कह सकते हैं। और सुष्मिता सेन के बारे में जानकारी मिलती है देवपाड़ा इंस्क्रिप्शंस के द्वारा। एंड देवपाड़ा इंस्क्रिप्शन ये बताता है कि लक्ष्मण सेन जो है उन पर आक्रमण होता है मोहम्मद बख्तियार खिलजी के द्वारा, and he was the last Hindu ruler in Bengal. ये बंगाल का अंतिम हिंदू शासक होता है, क्योंकि इसके बाद यहाँ पर मुस्लिम इन्वेडर्स का शासन हो जाता है। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, तो इस तरीके से हम देखते हैं तो खिलजी बंगाल पर जो है जीत हासिल करने वाला पहले मुस्लिम थे, और इस वजह इसके बाद जो है बाद में जाकर हमने ये बंगाल में ही देखा था, हमने देखिए बंगाल में हमने देखा था इल्तुतमिश, ठीक है, इल्तुतमिश का जो बेटा है वो भी थोड़ा बहुत इन्वॉल्व होता है। इसके बाद बलबन का बेटा भी यहीं निपट जाता है यदि आपको याद होगा, ठीक है, वो यहीं पर रह जाता है। तो बंगाल जो है वो प्रॉब्लमेटिक रहा है शुरू से ही, और ये प्रॉब्लमेटिक्स रहा है, तो मैंने थोड़ा सा इसको समराइज वे में रखने की कोशिश की है, हमें ज्यादा डिटेल में नहीं जाना है यहाँ पर, ठीक है।
Ghiyasuddin Tughlaq, do you remember Ghiyasuddin Tughlaq भी यहाँ आया था, याद करिए। और ये क्या तुगलक क्या कर रहा था, फिर वो वो निजामुद्दीन औलिया, निजामुद्दीन औलिया वाली कहानी याद है। देखो ये जा तो रहा है, वापस लौट कर नहीं आएगा। कौन बोल रहा है? निजामुद्दीन औलिया। और ये गयासुद्दीन जब तुगलक जाते हैं बंगाल में और वहां पर ये क्या करते हैं, उस रिवॉल्ट को खत्म करते हैं और फिर ये वापस आते हैं, तो गयासुद्दीन तुगलक की कहानी रची जाती है और वो एक साजिश और एक षड्यंत्र की कहानी होती है और उस साजिश और षड्यंत्र का सूत्रधार होता है उसका ही बेटा, नाम है मोहम्मद बिन तुगलक। ये हमने कहानी पढ़ी है। और जब वो इस बंगाल को कैप्चर करता है, इस बंगाल को जब वो कैप्चर करता है करता है तो he is going to divide in the three part of the Bengals, ठीक है। अब देखिए इतने सारे रिवॉल्ट बंगाल में हो रहे हैं, because of this reasons Ghiyasuddin Tughlaq is making some kind of the strategies to control the Bengal revolt. Bengal के विद्रोह को रोकने के लिए वो एक स्ट्रैटेजी बनाता है। वो क्यों ना है, इसको हम कह सकते हैं, इसको तीन भाग में डिवाइड करते हैं जिसकी अलग अलग कैपिटल होगी। जैसे नॉर्थ वाला जो है वो Lakhnauti, Lakhnauti is nothing but that is the capital of the Susmita Sen. Sushmita Sen जो वंश मैंने अभी आपको बताया, ठीक है, उस सेन वंश का कैपिटल होता है लखनौती, ठीक है। सतगांव, ठीक है, सतगांव भी जो आपको है वो दक्षिण में देखने को मिलेगा, ठीक है। एंड सोनारगांव, सोनारगांव जो है आगे चलकर जो है that would be the part of the Kalikata, Kalikata या कोलकाता जो आज की डेट में हमें देखने को मिलेगा, उसका ये क्या होगा, सोनारगांव जो है उसका that means कि जो कलकत्ता का पार्ट होगा आगे चलकर। तो ये जो तीन तीन भाग हैं उनको डिवाइड कर दिया जाता है गियासुद्दीन तुगलक के द्वारा। लेकिन हम देखते हैं कि तेरह सौ अड़तीस के आसपास, ठीक है, वन थ्री थ्री एट, ठीक है, यहां पर आप देखेंगे कि यहां पर एक क्या होता है कि एक एक नई डायनेस्टी आ जाती है, अलाउद्दीन अली शाह। हमें यहां पर जाना नहीं है, थोड़ा कंसेप्ट को समझना और बाकी आगे बढ़ जाना। अली अलाउद्दीन अली शाह जो है वो क्या करेंगे, बंगाल को फ्री डिक्लेयर कर देंगे। तो यहां से यहां तक जाते हुए हम देखते हैं कि कहीं ना कहीं बहुत सारे अप एंड डाउन्स देखने को मिलेंगे बंगाल में। मुझे बस यही बताना है कि that means कि बंगाल में you can not remember these names, ठीक है, आप बहुत सारे नाम यहाँ याद नहीं रख सकते। और यहाँ पर इलियास शाह जो है वो क्या करते हैं, ठीक है, उस लड़ाई में एक फिर से कैंपेन होती है, एक फिर से एक लड़ाई होती है और अलाउद्दीन अली शाह जो है वो डिफीट हो जाते हैं। इसके बाद हम देखेंगे बहुत सारे रूलर्स आते हैं, ठीक है, जैसे सिकंदर शाह एंड गयासुद्दीन आजम शाह, ठीक है। अब ये गयासुद्दीन आजम शाह के बारे में कहा जाता है कि ये बहुत ही ज्यादा कह सकते हैं जस्टिस को ज्यादा पसंद करते हैं, न्यायप्रिय शासक हैं। न्यायप्रिय का मतलब हम कह सकते हैं ये is very justiceable rulers, ठीक है। और इनके बारे में एक कहानी पता चलती है, गयासुद्दीन आजम शाह की मैं बात करता हूं। आजम शाह जो है वो आ, इनका एक कोई पुराना केस होता है, इन्होंने क्या कर दिया था, किसी को रात में सोते हुए क्या है कि गाड़ी चढ़ा दी थी, मेरी बात समझ रहे होंगे आप, ठीक है, और फुटपाथ पर एक व्यक्ति को मार दिया था और इनका जो केस जो है वह दोबारा खुला तो काजी ने इनको क्या सजा दी और इनको पनिशमेंट दिया। और गयासुद्दीन ने फिर ये कहा कि यदि आप जो है यदि आप जस्टिस नहीं करते, यदि आप इस चीज का जजमेंट नहीं देते तो मैं आपको जो है फांसी की सजा दे देता। मतलब ये कितने ज्यादा, that means, ठीक है, ये मतलब जुमलाबाज नहीं थे, आप ऐसा कह सकते हैं, ये कोई फेक व्यक्ति नहीं थे। ये जो है वो आपको पंद्रह लाख रुपए का वादा कर रहे हैं तो पंद्रह लाख रुपए आपके अकाउंट में डालेंगे, ये ऐसे शासक थे, आप ऐसा समझ लीजिए, ठीक है, that's all, ठीक है, ज्यादा हम इसमें नहीं जाएंगे। इसके अलावा हमें और शासक देखने को मिलेंगे, there are the ample amount of the that means rulers, ठीक है। और यहां पर एक रूलर का नाम जो मिल रहा है that is the Alauddin Hussain Shah. Alauddin Hussain Shah is very famous, ठीक है, very famous for the for his work. देखिए आदमी दो ही चीजों से फेमस होता है, या तो वो बहुत बुरा होता है या बहुत अच्छा होता है, ठीक है। जैसे अशोक को हम महान शासक में कैटेगरी में गिनते हैं, लेकिन औरंगजेब को इंडिया में जो है महान शासक नहीं कहा जाता, पाकिस्तान में शायद उसे कहा जाता हो, क्योंकि पाकिस्तान सिविल सर्विसेज की जब तैयारी की जाती हो तो वहां उसे अकबर की तरह रिप्रेजेंट किया किया जाता होगा। I hope हाँ, इतिहास अपने आप को दोहराता है और अप एंड डाउन्स अभी भी चल रहे हैं। आप देख लीजिए कितने ज्यादा सर्कमटेंसेस बने हुए हैं प्रियंका जी, और आप उसको आज के इलेक्शन से भी समझ सकते हैं। ये तो वक्त ही बताएगा, वक्त ना एक सा होता है, देखो आगे क्या होता है। वेट करिए दो मई का और रिजल्ट्स आएंगे, रिजल्ट किसके फेवर में आएंगे ये भविष्य ही बता पाएगा, ठीक है। कोरोना भी बहुत ज्यादा बढ़ रहा है, कोरोना कब खत्म होगा ये भी वही डिसाइड करेगा दो मई को, है ना। तो हम ऐसे भी हम समझ सकते हैं, ठीक है। और शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया। <laughs> तो अपनी उदार नीतियों के बारे में कृष्ण जो है वो कृष्ण का जो है उनको कहा जाता है कृष्ण का अवतार। He was the incarnation of the Krishna, ठीक है, because of the liberal policies. देखिए लिबरल पॉलिसीज का मतलब क्या है? लिबरल पॉलिसीज का मतलब है, हम देखेंगे कि वो क्या कर रहा है कि अप, अपनी प्रजा को खुश कर रहा है। देखो अशोक क्यों महान है? अशोक जो है वो बुद्ध रिलीजन्स को बोलता है और बुद्ध के तहत वो धम्म नीति को फॉलो करता है, ठीक है। और धम्म नीति का मतलब है रूल्स एंड रेगुलेशंस, ठीक है। रूल्स एंड रेगुलेशंस का मतलब है नियम और कानून, सीधी सी बात है। और नियम और कानून पर चलने को बोल रहा है। एक छोटा सा नियम है भैया, मास्क लगाइए सुरक्षित रहिए, सीधी सी बात है। एक आपको कानून बोला जा रहा है, कानून नहीं है एक्चुअली नियम है। एक्चुअली कानून तो जो है वो जो आपको पनिशमेंट दिया जाएगा, ठीक है। तो यहां पर एक छोटा सा नियम है वो ये कहा जा रहा है, तो लिबरल है ना। कल को क्या बोल दिया जाएगा, आपने यदि मास्क पहना, मास्क नहीं पहना तो आपको गोली से उड़ा दिया जाएगा। कौन आएंगे? ये वो डिक्टेटर शायद आप जो आपके जो गोली चलाते रहते हैं, वो किम जोंग की बात कर रहा हूं मैं। तो ये है लिबरल, ठीक है। और इस तरीके की पॉलिसीज इनके द्वारा बनाई जाती हैं। जैसा अशोक ने अपनी लिबरल पॉलिसीज के द्वारा आपका दिल जीता है, ठीक है, वैसे ही अलाउद्दीन हुसैन साहब भी अपनी पॉलिसीज की वजह से अपना लोगों में जगह बना रहे हैं और लोग उसे फिर कृष्ण का अवतार कहते हैं, ठीक है। तो ये इस तरीके से कहा जाएगा। आगे हम देखते हैं नुसरत शाह, इसे बाबर ने घाघरा के युद्ध में पराजित किया। देखो ये क्या है कि देखो यहां से थोड़ी कहानी जो है वो थोड़ी इधर की ओर जाएगी और इतना लंबा टाइम पीरियड है।
और उसमें हम देखेंगे पंद्रह सौ बत्तीस, ठीक है, मोटे तौर पर ये वो टाइम आ रहा है जब हम देखते हैं कि घाघरा का युद्ध, याद करिए बाबर का टाइम है, बाबर जो है वो यहाँ आ चुका है, पंद्रह सौ छब्बीस में वो आ चुका है और पंद्रह सौ छब्बीस के बाद वो कई बैटल करता है और फिफ्टीन ट्वेंटी नाइन में he will that means play a battle and this play battle name is called the Ghaghara. यदि आपको इसको हम थोड़ा मुगलों में देखेंगे, नुसरत शाह का नाम थोड़ा याद रखिएगा, मैं आपको आगे बताऊंगा। नुसरत शाह जो है वो बंगाल के रूलर हैं और ये जो कहीं ना कहीं है बैटल ऑफ घाघरा में जो है पार्टिसिपेशन करते हैं, ठीक है। इब्राहिम लोधी इसमें सॉरी आपका जो लोधी वंश के रूलर हैं महमूद लोधी, वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। आगे हम चर्चा करेंगे तो नुसरत शाह थोड़ा सा याद रखिएगा, बाकी इसकी कहानी हम देखते हैं आगे चलकर। देखिए अब ये क्या होता है कि देखिए बाबर ने घाघरा के युद्ध में पराजित किया, ठीक है, मतलब ये क्या होगा, थोड़ी सी यहाँ पर मोटे तौर पर दो सौ I think एक सौ के आसपास, ठीक है, तक जो है वो बंगाल फ्री ही रहता है। अब ये कहानी जो है देखने को मिलेगी जो यहां पर आएगी और यहां पर जो है बंगाल जो फ्री हो चुका है वहां पर अटैक जो है मुगलों के द्वारा नहीं होगा, मुगलों से पहले शेरशाह सूरी हो जाएंगे। तो शेरशाह सूरी की भी कहानी हम जब देखेंगे, जब ये फरीद से क्या करते हैं, शेर खान बनते हैं और शेर खान से ये बनते हैं शेरशाह, ठीक है। और ये शेरशाह जब बनेंगे तो क्या करेंगे, ये बंगाल को भी इन्वेड कर लेंगे। इसी दौरान जब ये शेर फरीद से, ये फरीद उनका नाम होता है घर का, टिंकू, टिंकू ने ऐसा बोल लीजिए आप, पप्पू कह लीजिए, फेकू कह लीजिए, बात एक ही, फेकू ज्यादा अच्छा लग रहा है, ठीक है। और ये शेर खान बनेंगे और जब शेर खान से शेरशाह बनते तो इसी दौरान ये बंगाल को क्या कर लेते हैं, इन्वेड कर लेते हैं, बंगाल को जीत लेते हैं, ठीक है, वहां पर आपको देखने को मिलेंगी। तो ये इस तरीके से कहानी जो सिचुएशंस बन रही है और शेरशाह सूरी जो है वो इसको क्या कर लेगा, कंट्रोल कर लेगा, और कंट्रोल कर लेगा तो इस तरीके से वो क्या होगा, वो आपका दिल्ली या मुगलों के अधीन चला जाएगा। फिर बाद में हम देखेंगे अकबर आएंगे, तो इस तरीके से कहानी आपको देखने को मिलती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं खानदेश की ओर, और खानदेश में हम देखते हैं, खानदेश का मतलब है ये शाहरुख खान का देश है, ऐसा हम समझ लेते हैं, लेकिन एक्चुअली ऐसा है नहीं, ठीक है। और इसके फाउंडर जो होते हैं मलिक रजा फरूकी, और ये जो लोकेशन आपको देखने को मिलेगी ताप्ती वैली में। Tapti, Tapti is a kind of the rivers, ठीक है, ये रिवर जो है आपको मिलेगी बैतूल, बैतूल के मुल्ताई नाम की डिस्ट्रिक्ट से आपको निकलती हुई दिखाई देती। थोड़ा सा ज्योग्राफिकल पार्ट बता दिया मैंने आपको, ठीक है। और यहाँ की जो कैपिटल है वो है Burhanpur. Burhanpur that is the south most district of the Madhya Pradesh. Madhya Pradesh का दक्षिणतम जिला है और यहाँ का एक बहुत ही खास फेमस जो दुर्ग है या फोर्ट है, सिटाडेल है, that is called the Asirgarh. और असीरगढ़ के बिना आप दक्षिण में नहीं जा सकते, you can not move without the Asirgarh in the south part. देखिए ये है नॉर्थ, ये है साउथ, और नॉर्थ से साउथ में जाने के दो ही रास्ते हैं। You can move either the this part, आप तो या तो यहां से जा सकते हैं, ठीक है, या आप यहां से जा सकते हैं, ठीक है। तो ये एक पहला हिस्सा है, दूसरा हिस्सा है। यदि आप देखें, थोड़ा गौर फरमाएंगे तो आपने अलाउद्दीन खिलजी को देखा था। अलाउद्दीन खिलजी भी इसी रास्ते का उपयोग करता है जिसको मैं यहां बता रहा हूं। और अकबर जो आने वाला शासक है, ठीक है, अकबर की महक आना शुरू हो चुकी होगी आपको। अकबर एक कह सकते हैं, वही मैं आपको बोलूंगा, he will that is nothing but that is a kind of the halwa, सीधी सी बात है। और उसकी महक शुरू हो चुकी है, एक साम्राज्य, ठीक है, की शुरुआत होने वाली है। और अकबर जो है वो एंट्री लेगा यहां से, ध्यान दीजिएगा। और यहां पर जब एंट्री लेगा तो उसे असीरगढ़ जीतना बहुत जरूरी है। Without the victory of the Asirgarh you can not move in the south part, ठीक है। और साउथ में आपका इंतजार कर रहे हैं अहमदनगर, बीजापुर एंड the Golconda, ठीक है। अभी मैं आपको ये मैंने आपको बता दिए हैं, ध्यान दीजिएगा, Ahmednagar, Bijapur and the Golconda. Sorry फिर से बता देता हूं, अहमदनगर, बीजापुर और गोलकुंडा, ठीक है। ये तीनों जो शहर हैं, ये तीनों जो एरिया हैं, ये जो है मुगल जीतना चाहते हैं। और इन जीतने के लिए जो है अकबर जो क्या करेगा, वो असीरगढ़ को जीतेगा। और असीरगढ़ को वो इस तरीके से जीतता है क्योंकि ये क्या जो एरिया है बहुत ही ज्यादा सेफ फोर्ट है, ठीक है। ये फोर्ट को जीतना आसान नहीं है और बाय हुक और कुक, ठीक है, वो कंस्पिरेंसी या षड्यंत्र कर कर क्या करता है, इसको जीत लेता है, ऐसा ऐसा कहा जाता है, करेक्ट है। And it was the last victory of the Akbar. और इसके बाद अकबर साहब जो हैं वो स्वर्ग सिधार जाएंगे, ठीक है। तो सोलह सौ पाँच में अकबर का टाइम पीरियड खत्म हो जाता है, but before that was the last nail in the coffin of the, we can say that कि last nail of the coffin का मतलब यहां पर हम कह सकते हैं ये आखिरी कील वो ठोक कर चला जाता है, ठीक है। और ये एक सिचुएशंस बन रही है, ठीक है। और ये है आपका थोड़ा सा मैप से आप समझ लीजिए, this is the part of the Khandesh, you can find out like this, ठीक है। देखिए यहां पर आप देखेंगे ये है आपका एम पी, ठीक है, ये है आपका महाराष्ट्र, ठीक है। और आप देखेंगे ये है आपका खानदेश। आज की डेट में इसी वाले एरिया में या यहां पर ही आप देखेंगे there was a lots of cases related to the corona. यहीं पर आपको कोरोना के केसेस ज्यादा देखने को मिल रहे हैं मध्य प्रदेश और आपके महाराष्ट्र की बॉर्डर क्षेत्र में। इसके अलावा यहाँ भी आपको थोड़ा बहुत देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये भी है, ठीक है, लेकिन उसको समझने के लिए अब तो क्या काफी डेवलपमेंट हो गए है, ठीक है, यहाँ पर, बट यहाँ पर एक थोड़ा सा समझ लेंगे। ये है आपका ताप्ती नदी, ये ताप्ती नदी लगभग लगभग यहां से इस तरीके से निकलती है और ये ऐसे जाती है, थोड़ा थोड़ा सा ऊपर आ जाएगा, ठीक है। चलिए, तो ये कहानी क्लियर हो चुकी होगी। अब देखिए थोड़ा थोड़ा सा इस चैप्टर के बारे में हम देख लेते हैं। तो मैंने आपको ये आ, करवा दिए हैं, ठीक है। हम दिल्ली सल्तनत देख चुके हैं, दिल्ली सल्तनत का गवर्नेंस देख चुके हैं, Vijayanagar, Bahmani, just we have finished this chapters, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, पोर्चुगीज को थोड़ा जेब में रख लीजिएगा, इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। ये भैया थोड़ा सा जब हम इन्वेजन्स की बात करेंगे, जब यूरोपियंस कंपनी की बात करेंगे, मैं बार बार बोल रहा हूँ, मैं आपको बार बार इस डिस्कशन करा रहा हूँ, ठीक है। मैं आपको बोल चुका हूँ, ठीक है, सुपरमैन वाला कंसेप्ट हम यूज नहीं कर रहे हैं।
और ये सुपरमैन की थ्योरी मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, ठीक है। हम जो है एक सीक्वेंस को फॉलो कर रहे हैं और हम रेफरेंस के तौर पर इसको यूज कर रहे हैं, और इसमें कोई दिक्कत हो तो बिल्कुल आप क्लियर कर सकते हैं, पूछ सकते हैं, ठीक है। और जैसे मुझे कभी कभी पता चलता है कि सर ये वाला नहीं पता चला, पता चला वही क्लास चल रही है, ठीक है। तो कई बार ऐसा भी हो जाता है, बच्चा पूछता है कि सर ये समझ में नहीं आया, मैंने बोला कि यही तो क्लास में चल रहा है, इसका मतलब शायद आपका ध्यान कहीं और है, ठीक है। तो जरा संभल के बाबू, ठीक है, इधर आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा। <laughs> तो ये है। अब देखिए कल्चरल डेवलपमेंट इन इंडिया, ये वाला पॉइंट अब हम डिस्कस करने वाले हैं। This chapter is called the cultural development in India. Actually ये कल्चरल डेवलपमेंट क्या है, थोड़ा सा मैं उसका बैकग्राउंड आपको बता देता हूं। This is the thirteen to fifteen hundred century, ठीक है। और इसके बाद हमारी कहानी शुरू होगी मुगलों और अफगानियों की, ठीक है। तो चैप्टर नंबर बारह, ये पोर्चुगीज जो है फोर्टीन नाइनटी एट में आएंगे, ध्यान दीजिएगा। बट इसको हम जो है शुरू करेंगे जब हम modern history की शुरुआत करेंगे। modern history की शुरुआत का जो बैकग्राउंड है that is related to the story of the Ronaldo, नाम तो सुना ही होगा, करेक्ट है। तो रोनाल्डो की कहानी को थोड़ा हम बाद में करेंगे, ठीक है, लेकिन पहले हम थोड़ा सा इस तरीके से चलेंगे। I hope all these all these points are clear, very very clear, ठीक है। सभी लोगों को पॉइंट्स क्लियर होंगे और मुस्कुराते रहें, ठीक है, और सुरक्षित रहें। अब देखिए मैं आपको लेके जाने वाला हूं कल्चरल डेवलपमेंट की ओर और, और कल्चरल डेवलपमेंट कुछ इस तरीके से शुरू होगा। And this is one of the very important topics of the medieval age. मध्यकाल का ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसे कहा जाता है religious movement. Do remember the previous religious movement in the sixth century B C, छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व में होने वाले रिलीजियस रिफॉर्म्स आपको याद ही होंगे। जब हमने देखा था उस रिलीजियस रिफॉर्म्स में हमने देखा था how the Buddha and the Jainism is going to birth, वो उनका जन्म हो रहा है, जैन और बौद्ध धर्म का जन्म, ठीक है। और जैन और बौद्ध धर्म की आइडियोलॉजीज जो है वो आपने देखी थी। It was based on the truth and the ahimsa, ठीक है। इनकी जो फिलॉसफी है, इनका जो कंसेप्ट है वो सत्य और अहिंसा पर आधारित है। सत्य जो आजकल कोई बोलता नहीं, अहिंसा जो हर जगह दिखाई देती है, बंगाल चले जाइए चाहे गुजरात चले जाइए, ठीक है। तो ये दो कंसेप्ट जो है वो आपको लेकर आए थे बुद्ध और जैन। अब एक लंबा सफर हमने तय कर लिया है from the six century to B C, six century B C to अब हम जो बात करने वाले हैं मिडाइवल एज, ठीक है। तो मोटे तौर पर आप देख सकते हैं कि एक रिवॉल्यूशन, एक रिफॉर्म्स की आवश्यकता बन चुकी है और ये जो आवश्यकता क्यों बन रही है। If you are going through the the, uh, the current scenario, you will observe the there are the multiple religions. We will find out the ample amount of the religion in India.
यदि आप देखें तो इस समय आपको बहुत सारे रिलीजन्स देखने को मिल जाएंगे इंडिया में, ठीक है। मैं इसलिए कह रहा हूं कि यहां पर आपको देखने को मिलेंगे ना केवल वैदिक एज, और वैदिक एज के भी दो पार्ट आ चुके हैं, एक शैविज्म आ चुका है, एक आपका वैष्णव आ चुका है, एक अलवार आ चुका है, एक नायनार आ चुके हैं, ठीक है, उल्टा बोल दिया मैंने, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। इसके अलावा आप देखेंगे जैनिज्म है ही, ठीक है, जैनिज्म में भी आपको श्वेतंबर है, दिगंबर है, ठीक है। इसके बाद आप देखेंगे बौद्धिज्म, बौद्धिज्म में भी आपको देखने को मिलेंगे हीनयान है, महायान है। इसके अलावा आपके पास यहां पर आपको इस्लाम भी देखने को मिलेगा और इस्लाम में आपको शिया और सुन्नी देखने को मिलेंगे। तो क्या मैं ऐसा कहूं कि जो सिक्स सेंचुरी बी सी में जो रिफॉर्म्स हो रहे थे वो रिलीजन्स को लेकर हो रहे थे, और यहां पर हम देखते हैं कुछ नई आइडियोलॉजीज आ रही थी and that these ideologies was against the Vedic age. और यहां पर आप देखेंगे there are the ample amount of the ideologies, बहुत सारी आइडियोलॉजीज ऑलरेडी डेवलप हो चुकी हैं, और इतने सारे कंसेप्ट या इतनी सारी कंसेप्ट जब डेवलप होंगे तो इन्हीं कंसेप्ट में किए जाएंगे रिफॉर्म्स, मतलब सुधार, ठीक है। और जब सुधार होंगे तो यहां पर हमें चैप्टर देखने को मिलेगा religious movement. Got it my point? This is very very important topics and religious movement. और बहुत सारे जो है मतलब थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है इसको समझने में, मैं इसको थोड़ा फ्लो चार्ट में बहुत इजी वे में समझाने की कोशिश करूंगा, और यदि ये आपको समझ में आ जाता है तो ये मेरे लिए अचीवमेंट होगी, आपके मैं आपकी मुस्कुराहट का मैं इंतजार करूंगा। वेरी गुड, ठीक है। तो अब देखिए मेन रिलीजियस रिफॉर्म्स जो हैं वो किस तरीके से हो रहे हैं। मेन रिलीजियस रिफॉर्म जो हैं वो आपको देखने को मिलेंगे वैदिक एज में और एक मुस्लिम कम्युनिटीज में देखने को मिलेंगे, ठीक है। और वैदिक एज में आपको देखने को मिलेंगे तो ये जो थोड़ा सा आप देख रहे हैं, ये देखिए गाना बजाना चल रहा है, ठीक है। तो यहां से आप समझ सकते हैं यहाँ मीराबाई हैं जो कृष्ण की भक्ति में जो है लीन है, ठीक है। तो इस तरीके से आप देखने को मिलेगा। आज की डेट में लोग जो है राम भक्ति में लीन है, ठीक है, जय श्री राम बोलना पड़ेगा वरना जो है ठीक है जेल जाना होगा, ऐसा ऐसा चल रहा है, ठीक है। तो रिलीजियस मूवमेंट में हम देखेंगे वैदिक एज, और वैदिक एज में जो है आपको देखने को मिलेंगे कुछ भक्ति, है ना, भक्ति। तो ये वाला कंसेप्ट है आता है भक्ति मूवमेंट, ठीक है। तो जो आज की डेट में भक्ति चल रही है उसकी शुरुआत यही होती है, ऐसा आप समझ सकते हैं, ठीक है। और मुस्लिम कम्युनिटीज में आपको देखने को मिलेंगे कुछ ये इस तरीके से, है ना, जैसे कि वो आता है एक गाना, ठीक है, फाया गुम फाया गुम, ये ये फोटो याद होगा, है ना, इसको थोड़ा सा याद रख लीजिएगा। वो एक आता है जिसमें वो फाया गुम फाया गुम करता है, ठीक है, मैं शायद प्रोनाउंसिएशन सही बोल नहीं रहा हूँ, ठीक है, वो एक गाना आता है, ठीक है, ख्वाजा जी जो अकबर के टाइम पे चलता है। तो वहां से भी आप समझ सकते हैं कि all these kind of the reforms, this is related to the Sufism. Sufism is nothing but that is the Muslim communities and Bhakti is nothing but from the Hindu और the Vedic age. थोड़ा सा बैकग्राउंड तो आपको क्लियर हो चुका होगा, और ये बैकग्राउंड जो है उसको हम सबसे पहले समझेंगे। देखिए अब देखिए ये है, ये वाली जो स्लाइड है that is the summary है ना, जो मैंने आपको समझाया उसी का समरी देखने को मिलेगा। सेवन सेंचुरी के आसपास we will find out the we will find the religious reforms in the Islam, ठीक है। अच्छा, मैं आपको एक और बता देता हूं, पी डी एफ जो है मैंने आपको विजयनगर और बहमनी का दे दिया है, अभी जो थोड़ा मालवा वगैरह बताया है इसका मैं आपको दे देता हूं, ठीक है, और इसके बाद ये थोड़ा सा रिलीजियस रिफॉर्म्स का दे दूंगा, ठीक है। तो ये आ, ये दो दो मेरे पास पेंडिंग है, ठीक है, करेक्ट है भाई, थोड़ा सा धैर्य रख लीजिएगा, ठीक है। और आपके पेशेंस के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, ठीक है, मैं बहुत आभारी हूँ आप लोगों का, ठीक है। थोड़ा सा आ, अब यहां पर हम देखेंगे कि रिलीजियस इस्लाम आता है और इस्लाम इंडिया में आ जाता है, ठीक है। जब हमने देखा कि भाई कि सात सौ ग्यारह में आपका मोहम्मद बिन कासिम आता है और हमने देखा है कि किस तरीके से गौरी और गजनबी जो है और किस तरीके से दिल्ली सल्तनत की फाउंडेशन रखी जाती, तो इससे आप समझा समझ सकते हैं, इससे आप आसानी से अंदाजा लगा सकते हैं कि इस्लाम की इंपॉर्टेंस इंडिया में क्या हो चुकी है और एक नया कल्चर डेवलप हो जाता है and this new culture is called the Indo Islamic culture, correct है। तो ये भी आपको यहां देखने को मिलेगा। जब हम आठवीं शताब्दी में आते हैं सेम ऐसा ही कुछ यहां भी देखने को मिलेगा, मतलब किसमें, वैदिक एज में। अभी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा और वैदिक एज में भी कंफ्लिक्ट्स देखने को मिलेंगे और ये कंफ्लिक्ट्स या डिस्प्यूट्स या विवाद जो है वो रिलीजन्स या विचारधाराओं को लेकर होंगे। अच्छा आप बताइए आज की डेट में सबसे फेमस गॉड कौन है? फेमस गॉड जो है वो शिव है, ठीक है। एक बच्चा बोलता है नहीं सर गणेश जी है, ठीक है, उनका वो कार्टून भी बनता है, ठीक है। एक बच्चा बोलता है नहीं सर जय श्री राम है, ठीक है, आज जो है वो ज्यादा बन रहा है, इनका तो मंदिर भी बन रहा है भैया, इतने करोड़ का बन रहा है, मुझे नहीं मालूम कितने करोड़ का बन रहा है। तो मैं आपको क्या बोलूँ कि मतलब who is the best, ठीक है, that means ठीक है कौन सा वाला गॉड ज्यादा है, ठीक है सर ये शिव वाला ज्यादा अच्छा है, ठीक है, क्योंकि इसका महाशिवरात्रि आता है, कुंभ मुंभ लगता है, ठीक है, सब लोग ज्यादा आजकल ये बोलते हैं ये बहुत सिंपल वाला गॉड है, बोला भोला है ये वाला गॉड, ये ज्यादा अच्छा फेमस चल रहा है। इसका मतलब मैं ऐसा कहूं कि आज की डेट में बहुत सारे गॉड हैं और यदि मैं आप सभी से पूछने लगूं कि कौन सा गॉड गॉड ज्यादा फेमस है तो आप अलग अलग प्रकार के नाम बोलेंगे। अरे मैं तो एक क्लास में पढ़ा रहा था और उसमें क्या है कि मैंने एग्जाम्पल दिया, जब भगवतिज्म सब मैं पढ़ा रहा था तो एक बच्ची मेरे पास आती है, बोलती है कि सर क्या हम गणेश जी को भी पढ़ेंगे? मैंने बोला कि गणेश जी को नहीं पढ़ेंगे हम, ठीक है, ओ sir I missed Ganesh ji, ठीक है, क्योंकि मेरे बहुत फेवरेट भगवान है, ठीक है। मैंने बोला बेटा गणेश जी नहीं पढ़ेंगे, we are not here for the religions, ठीक है, we are here to study only the Indian history. हम केवल यहाँ पर history को पढ़ने आए हैं, इतिहास को पढ़ने आए हैं, गणित जी वगैरह को हम केवल समझने के लिए उपयोग कर रहे हैं, ठीक है। तो कभी कभी ऐसा भी हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ आज की डेट में आप देखेंगे कि तीन अलग अलग भगवान हैं और तीन अलग अलग विचारधारा हैं, तो क्या कंफ्लिक्ट्स बनेंगे कि नहीं बनेंगे? जब आज की डेट में दो हज़ार इक्कीस में व्यक्ति इतना पढ़ा लिखा समझदार हो चुका है, बुद्धिजीवी वर्ग का हो गया है, तो भी इनकी आइडियोलॉजीज को लेकर लड़ पड़ते हैं, तो हम देखेंगे आठवीं शताब्दी में ऐसा क्यों नहीं होगा। एट सेंचुरी में भी ऐसा ही कुछ विवाद बन रहा है और ये विवाद जो है वैदिक एज में देखने को मिलेंगे, मतलब वैदिक कल्चर के धर्म में देखने को मिलेंगे, मतलब शैव में और वैष्णव में। शिव ज्यादा बेस्ट हैं या वैष्णव ज्यादा बेस्ट हैं, ऐसे कन्फ्लिक्ट्स, ऐसे विचार आपको देखने को मिलेंगे। मतलब आठवीं शताब्दी तक आते आते तक ना केवल इस्लाम शिया और सुन्नी में देखने को मिलेगा, बल्कि जो है वैदिक एज जो है उसमें आपको शैविज्म और वैष्णव दोनों देखने को मिलेंगे, और इन चीजों को लेकर हिंदू और इस्लाम धर्म दोनों में सुधार होंगे। मतलब आठवीं शताब्दी के आसपास इस्लाम में भी सुधार होंगे, इस्लाम में हिंदू में भी सुधार होंगे, और इनको कहा जाएगा, इनको हम कहेंगे भक्ति मूवमेंट, ठीक है, और यहां पर हम कहेंगे, इसको कहेंगे सूफी मूवमेंट। हिंदू धर्म में भक्ति मूवमेंट का रीजन क्या है? रीजन है वो है शिव और वैष्णव। शिव और वैष्णव धर्म को मानने वालों के बीच में जो है वो सुधार करना, रिफॉर्म्स करना, मतलब मतभेद दूर दूर करना, शिव ज्यादा बेस्ट है या वैष्णव ज्यादा बेस्ट है, इनके रिफॉर्म्स करना, ठीक है, और इसे कहा जाएगा भक्ति मूवमेंट। इस्लाम में क्या होगा? इस्लाम में हम देखेंगे कि शिया और सुन्नी के बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स को दूर करना, ठीक है, है तो दोनों एक ही हैं, और जो हम देखेंगे और जो हम कॉन्फ्लिक्ट्स देखेंगे वो शिया और सुन्नी के बीच में आ रहे हैं। आज भी आप देख लीजिए शिया और सुन्नी में कॉन्फ्लिक्ट्स देखने को मिलते हैं, और हमने देखा था, हम आगे देखेंगे, जैसे हम औरंगजेब को देखेंगे, औरंगजेब जो है वो कट्टर सुन्नी मुस्लिम है, और वो सुन्नी सॉरी फिर से बताता हूं, औरंगजेब जो है वो आपका कट्टर सुन्नी मुस्लिम है। वो क्या करेगा, वो शिया को क्या करने वाला है, that means ठीक है, वो कैप्चर करने वाला है शिया के एरिया, और शिया के एरिया कौन से हैं, बीजापुर और गोलकुंडा। ये आप थोड़ा सा साउथ की डेक्कन डेक्कन के सुल्तान हमने देखे, वहां से आप कनेक्ट करके समझ सकते हैं। तो इस तरीके से होते हैं, ठीक है, इस तरीके से हम जो है वो देखने को देखने को मिलेगा कि शिया और सुन्नी के बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, और ये कॉन्फ्लिक्ट्स ना केवल पॉलिटिक्स का भी, पॉलिटिक्स डिस्प्यूट्स का भी कारण बन रहे हैं, बल्कि रिलीजियस जो जो एक्टिविटीज हैं उसका भी कारण बन रहे हैं, ठीक है। बिल्कुल गॉड तो गॉड होते हैं, लेकिन आप ये बात अब समझ पा रहे हैं, लेकिन वो ये बात घटना पहले होती तो शायद विवाद हो जाते। तो इस तरीके से हिंदू और इस्लाम दोनों में रिफॉर्म्स होंगे। ये रिफॉर्म्स कैसे होंगे वो थोड़ा सा अब हम देख लेते हैं। Now I am moving the background. मैं सबसे पहले जो है मैं आपको पहले इस्लाम के बारे में बता देता हूं, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको इस्लाम के बारे में बता देता हूं। पहले हम इस्लाम की चर्चा कर देते हैं। यस, ये है। सबसे पहले हम बात करने वाले हैं इस्लाम की, मतलब हम सूफीज्म्स की बात करने वाले हैं, और सूफीज्म में कौन कौन से जो है रिफॉर्म्स होंगे, किसका बैकग्राउंड कहाँ से जुड़ा हुआ है, किस तरीके से होंगे। The first we will discuss the Islam, ठीक है।
सबसे पहले हमने देखा है कि इस्लाम का उदय हो जाता है। इस्लाम का उदय कब, कहां, कैसे, क्या होता है, इस पर हम चर्चा बिल्कुल नहीं करेंगे। इस्लाम के उदय के साथ ही हम देखते हैं कि इस्लाम में रिफॉर्म्स की शुरुआत हो जाती है। मोटे तौर पर मैं ऐसा कहूं कि शिया और जो है सुन्नी जो है वो दो संप्रदाय देखने को मिल जाते हैं, दो विचारधाराएं देखने को मिल जाती हैं, और ये दोनों विचारधाराएं एक दूसरे का विरोध करती हैं, एक दूसरे के अगेंस्ट में है। You know already, that means इसके बारे में आपको पता ही, ठीक है। और जब शिया सुन्नी जब आपके आपस में जब जो है विवाद करते हैं, डिस्प्यूट करते हैं, तो यहीं से रिफॉर्म्स की गुंजाइश बन जाती है। मेरी बात समझ में आएगी नहीं? रिलीजियस रिफॉर्म्स होंगे और रिफॉर्म्स जो होंगे, removal the conflict of the Shia and Sunni, Shia और सुन्नी के बीच में जो कुछ भी डिस्प्यूट्स हो रहे हैं उसे मिल बैठकर सॉल्व करने को ही कहा जाएगा रिलीजियस में रिफॉर्म, और ये आठवीं शताब्दी के आसपास होंगे। समझ में आया कि नहीं है? और जिसकी शुरुआत होती है ईरान से। This kind of the reforms is going to start from the Iran, ठीक है। ये वही चीज है, वही एरिया। जैसे रेनेसा की शुरुआत हम देखते हैं आपके यूरोप के इटली से, वैसे ही आप ईरान से यहां कह सकते हैं रिलीजियस रिफॉर्म्स की शुरुआत हो रही है। अब ये रिलीजियस रिफॉर्म्स क्या वहीं पर होंगे? नो। पंछी नदियां न पवन के झोंके, कोई सरहद ना हमको रोके। मतलब जो आइडियोलॉजी, जो विचार होते हैं वो सरहद से बांधे नहीं जा सकते, वो दीवारों से या कटीले तारों से रोके नहीं जा सकते। ऐसा ही कुछ आइडियोलॉजी में होता है जब विचार जो हैं आपको देखने को मिलेंगे, और ये विचार जो है ईरान से शुरू होते हैं और धीरे धीरे सभी जगह आपको देखने को मिलेंगे। और बारहवीं शताब्दी तक आते आते तक ये जो है आगे चलकर कई ग्रुप्स में बट जाते हैं। ग्रुप्स या समूह या कह सकते हैं that means आइडियोलॉजियों का एक अलग अलग समूह। और यहां पर आप देखेंगे this kind of the reforms is going to develop in the twelfth century. बारहवीं शताब्दी तक आते आते तक this kind of the groups divided in the fourteen groups. अब देखिए हर व्यक्ति रिफॉर्म्स चाहता है तो अलग अलग कम्युनिटीज, अलग अलग विचारधारा, अलग अलग कंसेप्ट्स डेवलप होंगे और सभी का कंसेप्ट अलग अलग है, ठीक है। सभी का कंसेप्ट अलग अलग है, कैसा कंसेप्ट हो सकता है वो हम अभी समझेंगे, लेकिन इनकी संख्या कितनी है, फोर्टीन है। और इन ग्रुप्स को कहा जाता है सिलसिला। सिलसिला अमिताभ बच्चन की मूवी नहीं है भैया, ठीक है। ये सिलसिला का मतलब है समूह, समूह का मतलब है ग्रुप्स, वो लोग जो क्या कर रहे हैं, जो रिलीजियस रिफॉर्म्स को लीड कर रहे हैं या उसकी शुरुआत कर रहे हैं। और इसमें जो मोस्ट फेमस होंगे वो होंगे इंडिया में, और इंडिया में जो फेमस हो रहे हैं वो फोर्टीन में से ही केवल चार हो रहे हैं, बच गए पूरे के पूरे चौदह याद नहीं रखने, we need to remember only four, ठीक है। चौदह की चर्चा करने से कोई that means बेमानी हो जाएगी, हमें केवल चार की कंसेप्ट को थोड़ा थोड़ा समझ लेंगे और अंदाजा लगा लेंगे। मेरी बात समझ में आ चुकी होगी, ठीक है। तो चौदह याद नहीं करने, बच गए हम, ठीक है। और इनमें सबसे ज्यादा फेमस हैं वो हैं आपके चिश्ती, ठीक है, चिश्ती होंगे। मैं यहां पर लिख देता हूं, मेरे पीछे थोड़ा शायद आपको, रुको मैं इसको ठीक ही कर देता हूं।
क्या हो गया, सॉरी, कविताएं भी करता हूँ, कभी कभी कर लेता हूँ भाई, ठीक है। वो एक कोट चलता है, मैं उस पर हूँ, कभी कभी लिख लेता हूँ थोड़ा बहुत, कभी कभार, ठीक है। आपने मेरे अंदर के शायर को थोड़ा थोड़ा सा पहचान लिया, धन्यवाद, thank you, ठीक है। <laughs> चलिए, तो चौदह में से ही हमें क्या है, केवल चार को जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा समझना है और इनकी वजह से हम जो है आसानी से कंसेप्ट को समझ लेंगे, ठीक है। और वो है पहला चिश्ती, और चिश्ती के बाद आएगा सोहरावर्दी, नक्शबंदी और कादिरी। और इनमें सबसे ज़्यादा फेमस है चिश्ती, और इसी से आएंगे हमारे निज़ामुद्दीन औलिया, और जिससे हमने जोड़कर देखा था आलिया भट्ट को, ठीक है, समझने के लिए, है ना, कोई और बाकी कंसेप्ट नहीं है, ठीक है। तो ये हैं हमारे चार सिलसिले, और चार सिलसिले क्या बोलेंगे वो अब थोड़ा सा समझेंगे। अब देखिए ये ग्रुप्स हैं और इनकी कुछ आइडियोलॉजी होगी, ठीक है, और इनकी आइडियोलॉजी क्या होगी, विचार होंगे, और इनमें से कुछ जो है वो म्यूजिक को सपोर्ट करेंगे। देखिए म्यूजिक को सपोर्ट करने का मतलब क्या है, म्यूजिक का मतलब है गाना बजाना, ठीक है, गाना सुनना, म्यूजिक, ठीक है। और म्यूजिक सुनते सुनते आपका पेपर क्लियर हो जाएगा, म्यूजिक सुनते सुनते जो है आपसे गॉड से आपके आप रूबरू हो जाएंगे। मतलब क्या है, मतलब हम ऐसा कह सकते हैं आपको म्यूजिक सुनना है और आपको जो है वो गॉड मिल जाएगा, आपको मोक्ष मिल जाएगा, आपको निर्वाण मिल जाएगा, आपको साल्वेशन मिल जाएगा, ऐसा कहा जा रहा है। म्यूजिक में क्या करें साहब, बोला कव्वाली गाइए, गाइए, आया है तेरे दर पर बन के सवार, ठीक है, वो साईं बाबा की कव्वाली आपने सुनी होगी। ये क्या है, this is a kind of the that means the musics and you are connecting with the God. आप उस म्यूजिक के द्वारा गॉड से कनेक्ट हो रहे हैं। This is a kind of the ideologies that is developed by during the this time, ठीक है। और चिश्ती कहते हैं भैया मजे करिए, म्यूजिक करिए और सादा जीवन विचार, सादा जीवन आप क्या करिए, व्यतीत करिए, सिंपल लाइफ जिए, फटे पुराने कपड़े लीजिए, ठीक है। इनसे क्या मिलेगा, आपका कनेक्शन होगा गॉड से। सिंप्लिसिटी is the life कहते हैं ना, ठीक है, beauty lies in the eyes of beholder, वो ऐसा कहा जाता है ना। तो वैसे क्या है, तो यहां पर क्या है कि केवल और केवल ये कहा जा रहा है कि that means, ठीक है, सुंदरता केवल यही है, that means आप जो है गॉड से कनेक्ट हो जाएंगे। और गॉड से कनेक्ट होने के लिए आपको एक सिंपल जीवन होना that means होना चाहिए, ना कि एक तड़क भड़क वाला जीवन होना चाहिए। ये म्यूजिक है ना, तो म्यूजिक को सपोर्ट कर रहे हैं, सिंपल लाइफ की ये बात कर रहे हैं, और इससे क्या होगा, आपको मोक्ष या गॉड से आपका कनेक्शन हो जाएगा।
हर व्यक्ति यही चाहता है, ठीक है। तो अल्टीमेट जीवन का जो रिफॉर्म्स है या रिलीजन्स का जो उद्देश्य है वो क्या है? मोक्ष या मोक्ष या कह सकते हैं गॉड से मिलना। और गॉड या भगवान से मिलने के लिए आपके पास, ठीक है, आपके पास ऑडी नहीं होनी चाहिए, आपके पास होना चाहिए स्पिरिचुअलिज्म, ठीक है, आध्यात्म होना चाहिए। और ये आध्यात्म आपको म्यूजिक से मिलेगा। कव्वाली गाइए, भगवान के पास जाइए। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, तो ये है आइडियोलॉजी। कुछ लोग कहते हैं ना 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 ना, बिल्कुल ऐसा नहीं होगा भैया, no music, no music allowed in the to connect the God, ठीक है, हाँ ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, म्यूजिक अलाउ नहीं होगा। तो एक कुछ विचारधारा इसको आप अगेंस्ट में आएंगे। कुछ लोग ये कहेंगे कि एक काम करते हैं, एक जेड प्लस सिक्योरिटी ले लेते हैं और जेड प्लस सिक्योरिटी ले लेते हैं, इसके अलावा हम एक पतंजलि वाला एक प्रोडक्ट बनाते हैं और उसको हम बेचते हैं और इससे क्या मिलेगा? मोक्ष मिलेगा। मेरी बात समझ में आई कि नहीं आई? ठीक है, कुछ लोग ये कहते हैं कि हमें सर, जो गॉड, जो हमारा जो किंग है उसके दरबार में कह सकते हैं कि आप जा सकते हैं, उसके कोर्टियर बन जाइए, कोई दिक्कत नहीं है। यदि हम देखेंगे चिश्ती सिलसिला कहता है कि बोला कि we are not suppose to take the Z plus security because we are very simple people और हमसे कोई भी कनेक्ट हो जाएगा, ये है हमारा चिश्ती का कंसेप्ट, ठीक है। लेकिन कुछ लोग ये कहेंगे नो, जेड प्लस सिक्योरिटी होनी चाहिए, हमारी जान को खतरा है और हम राजा के दरबार में बैठेंगे और ऐसी ऐसी बातें करेंगे, ठीक है, ये कंसेप्ट होगा इनका। तो आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस आपको देखने को मिलेंगे। अभी ये बातें और क्लियर होंगी जब हम आगे बढ़ेंगे। I hope थोड़ा थोड़ा आपको क्लियर हुआ होगा, ठीक है। अब यहां पर हम देखने वाले हैं तो भारत में इस्लाम के आगमन के बाद, after the arrival of the Islam in the religious view of exchange in terms of the religious trends. अब देखिए भाई, हिंदू और मुस्लिम जब आ रहे हैं, मिल रहे हैं, तो मैंने आपको बताया कि एक कल्चर डेवलप होगा जिसे हम इंडो इस्लामिक कल्चर भी कहते हैं, और ये हमारे स्ट्रक्चर्स, हमारे आर्किटेक्चर्स में भी देखने को मिलेगा, बहुत सारी चीजें देखने को मिलेंगी। और जब ये देखने को मिलेंगे तो रिफॉर्म्स होंगे and Sufi movement and Bhakti movement, ठीक है, ये हमें देखने को मिलेगा। ये इस्लाम की बात की जा रही है। इलेवेंथ सेंचुरी में हम देखेंगे मुस्लिम फारस और उसके आसपास के क्षेत्रों में मूल रूप से सूफी वे भारत के विभिन्न हिस्सों में बस गए और जल्दी जो उन्होंने अपने इंडियन फॉलोअर्स को इकट्ठा शुरू कर दिया, ठीक है, ये सब चीजें। और ये क्या बात कर रहे हैं, ये बात कर रहे हैं कि how you are going to connect with the God, आप कैसे जो है भगवान से कनेक्ट होंगे। और मैंने आपको बताया म्यूजिक से, आप हनी सिंह का गाना गाइए, आपको क्या है, that means ठीक है, मोक्ष मिल जाएगा, ऐसा यहां के लोग कह रहे हैं। ये लोग कह रहे हैं कव्वाली गाइए, कव्वाली से क्या होगा, आपको गॉड का अटैचमेंट होगा, म्यूजिक आपको फील लेकर आएगा और उसके द्वारा क्या कर सकते हैं आप, लव एंड डिवोशंस के द्वारा आप गॉड से कनेक्ट हो सकते हैं। Got it my points, ठीक है। इस तरीके से इस कंसेप्ट को डेवलप किया जा रहा है और ये कंसेप्ट जो है वो शिया और सुन्नी के मतभेद को दूर करने से होगा। अब इसमें शिया और सुन्नी की बात आई क्या? क्या हमें जो है वो गॉड को मोक्ष लेकर आना है, या कह सकते हैं गॉड से मोक्ष लेकर आना है, उससे कनेक्ट होना है। तो ये विचारधाराएं कहीं ना कहीं क्या होंगी, खत्म हो जाएंगी। We will talk about the unity of the Hindu and Muslims, क्योंकि हमने देखा है कि जजिया कर आने के बाद ये डिफरेंसेस आने वाले लगे हैं, और एक माइनॉरिटी है, एक मेजोरिटी है, एक रूरल क्लास है और एक जिसको कह सकते हैं कि जिस पर शासन किया जा रहा है, इन सब के बीच में विवाद हो रहे हैं। तो विवाद जो है वो कॉन्फ्लिक्ट्स को जन्म देते हैं। और हर धर्म का एक मेन कंसेप्ट ये है, सदा सत्य बोलिए, सदा शांति बना के रखिए, लड़ाई झगड़ा हर चीज का समाधान नहीं है, बात करने से ही बात बनती है। और ये अपनी अपनी आइडियोलॉजीज में सब ये कहते हैं we are together, Hindu and Muslims both are together, हम दोनों एक ही हैं, करेक्ट है। हाँ, कंसेप्ट अलग अलग हो सकते हैं, और ये यूनिटी की बात करेंगे, ये एकता कपूर की बात करेंगे। मेरी बात समझ में आई नहीं आई? तो ये सब जो है रिलीजन्स के बेसिक्स को वापस रिवाइव करने की कोशिश करेंगे और इस तरीके से बात की जाएगी। सूफियों ने सभी मनुष्यों के लिए सम्मान को बढ़ावा दिया, promote respect for the all human being. ऐसा नहीं है कि आप किसी व्यक्ति को क्या है इग्नोर कर सकते हैं। ह्यूमनिज्म फर्स्ट, मनुष्य जो है वो ज्यादा पहले है, ठीक है, ना कि पहले। That means, ठीक है, देखो यहां पर आप देखेंगे कि देखिए वर्ल्ड history में आपको एक व्यक्ति मिलता है जिसका नाम है Petrarch, and Petrarch is talking about the father of the humanism. वो ह्यूमन को फर्स्ट बोलता है, मनुष्य पहले है भाई, गॉड जो है जो आइडल में है या मूर्ति में है वो तो बाद में आएगा। आप उस मूर्ति को क्या है एक किलो दूध चढ़ा देंगे, ठीक है, ये उसके काम का नहीं है। सबसे पहले आप ह्यूमन को दीजिए। This is called the humanisms, और ह्यूमनिज्म को बढ़ावा दिया जा रहा है, मानवतावाद को श्रेष्ठता दी जा रही है। लेकिन कुछ ऑर्थोडॉक्स जो होंगे वो इसका क्या करेंगे, विरोध करेंगे। और ये ऑर्थोडॉक्स कोई और नहीं है, ये है हमारे उलेमा। उलेमा क्या करते हैं, बड़ी बड़ी लंबी लंबी टोपी पहनते हैं, बड़ी बड़ी that means ठीक है कस्टम्स को फॉलो करते हैं। वो कहते हैं रिलीजन फर्स्ट, ठीक है, धर्म बुरा मान जाएगा, ये सब आपको पता है। And this kind of the ideologies is developed during this time. और वो ये कहते हैं, ठीक है, that means ठीक है, आपको गॉड को गॉड को खुश करना है तो आपको इन चीजों को फॉलो करना होगा, ऐसा ऐसा कहा जाएगा। और बहुत सारी चीजें यहां देखने को मिलेंगी। समझ में आया कि नहीं आया? जैसे म्यूजियम, ठीक है, जैसे म्यूजिक, थोड़ा सा उनकी बेसिक टर्मिनोलॉजीज को समझ लेते हैं। सूफियों को विभिन्न सिलसिला में विभाजित किया गया है। We will find out the different different सिलसिलास और the orders, इनको ऑर्डर भी कहा जाता है या क्रम कह लीजिए, ठीक है। ये होंगे दो तरीके के, दो तरीके का मतलब क्या होगा, एक बाशरा होगा, एक बेशरा होगा, ठीक है। एक लाइन में यदि कहा जाए तो ये होंगे आपके परंपरा वाले, that is Orthodox, और ये क्या होंगे, that is ये नॉन ऑर्थोडॉक्स होंगे। ये परिवर्तन लेकर आएंगे। ये क्या बोलेंगे, बोला म्यूजिक चलने दो, ठीक है। ये क्या बोलेंगे, म्यूजिक बंद कर दो भैया इसको, ठीक है, आग लगा दो इस म्यूजिक को, म्यूजिक म्यूजिक से कुछ नहीं होगा। ये बिल्कुल आप क्या बोलेंगे, ये बिल्कुल फॉलो करेंगे किसको, कुरान को, स्ट्रिक्ट।
ठीक है, फेस कवर कर लो, ठीक है, that means, ठीक है, कुरान में कहा, ऐसा ऐसा एक समझ लेंगे, that means, ठीक है, ये क्या कहेंगे, नहीं परिवर्तन करिए, हिंदू मुस्लिम यूनिटी, ये क्या होंगे, ये कट्टर होंगे, ये बिल्कुल आपके कह सकते हैं फैनेटिज्म्स को फॉलो करेंगे, जबकि बेशरा जो है वो परिवर्तन बा, बा, हम देखेंगे। ये एक लाइन में कहा जाए, those who follow the Islamic law, और ये कानून के जो है that means कानून की तरह फॉलो करेंगे किसको, कुरान को या इस्लामिक लॉ को, ठीक है, हम देखेंगे। जबकि ये क्या करते हैं कि not bounded, ये परिवर्तन आएंगे, चेंज करेंगे। मैंने आपको यही बताया था, परंपरा मतलब ट्रेन वाले और ये हैं आपके बस वाले। ये कंसेप्ट आपको याद है तो आप आसानी से चीजों को समझ जाएंगे। Do you remember this concept, this theory, the train वाला एंड the bus वाला थ्योरी? इसके अलावा यहां एक चीज और देखने को मिलती है, खानकाह। खानकाह that is the basically basically the ये मठ को कहा जाता है, मतलब कह सकते हैं उनका जो समूह है उसको कहा जाएगा जहां पर ये रहा करते हैं। खानकाह, the Sufis live in the hermitage called the khanqah, जो जहां पर वो रहा करते हैं उसको हम इस तरीके से कहेंगे, ठीक है। अभी हम थोड़ा सा उनके बारे में और देखते हैं, तो ये ऑर्थोडॉक्स, ये नॉन ऑर्थोडॉक्स हो जाते हैं, ठीक है। ये कंसेप्ट आपको क्लियर है तो कोई दिक्कत नहीं होगी। उनकी दरगाह जहां पर हम देखते हैं, जहां उनकी कब्र होती है, टॉम होता है, मौसोलियम होता है, this part is called the dargah. अब आप देखिए, क्या दरगाह में हिंदू और मुस्लिम जाते हैं क्या? क्या केवल मुस्लिम कम्युनिटीज के जाते हैं? दरगाह में आप देखते हैं हर गुरुवार के दिन, और हर गुरुवार के दिन जो है आप पीर बाबा की दरगाह में जाते हैं, और पीर मतलब होता है गुरु और मुरीद मतलब होता है शिष्य। और ये पीर बाबा, पीर कहाँ जा रहा है? बोला गुरुवार के दिन, बोला पीर बाबा की दरगाह पर जा रहा है। कौन से धर्म के हो? बोला हिंदू धर्म के। बोला कोई दिक्कत नहीं, आने दीजिए। तो ये क्या है? This is a concept of the unity and this unity is nothing but that is Ekta Kapoor. The Hindu और मुस्लिम की यूनिटी के बारे में बात की जा रही है। कौन बोल रहे हैं? सूफी बोल रहे हैं। बोला हिंदू और मुस्लिम सब बराबर होते हैं, कोई भी आ सकता है। और आज की डेट में आप देख लीजिए, रायसेन की जो फेमस दरगाह है, या आप कह सकते हैं अजमेर की दरगाह है, किसी भी दरगाह में चले जाइए, वहां हिंदू भी अलाउ हैं, मुस्लिम भी बराबर अलाउ हैं। निजामुद्दीन की दरगाह पर भी आप जा सकते हैं। क्या किसी ने रोका है? नो, ठीक है। This is the this is the another concept, ठीक है, जहां पर हिंदू मुस्लिम दोनों को बोला जा रहा है। तो सूफियों में क्या कहा जाता है? पीर कहा जाता है गुरु को, और मुरीद कहा जाता है। हम तो आपके मुरीद हो गए, ऐसा कहा जाता है ना, that means हम तो आपके आ, कायल हो गए, तो वो वाला हिसाब किताब देखने को मिलेगा ये। और ये जानकारी कौन बता रहा है? अबुल फजल भी बता रहा है। और अबुल फजल हमें अकबर के टाइम पे मिलेंगे, और ये अकबर के नवरत्नों में से भी हैं, नाइन जेम्स में से भी हैं, और अपनी एक बुक लिखते हैं जिसका नाम है अकबरनामा, और बोलते हैं कि भाई फोर्टीन सिलसिला होते हैं जिनको हमने अभी अभी डिस्कस किया, और जिसमें से जो है चार जो है वो फेमस होते हैं। ऐसा ऐसा मैंने आपको भी बताया और अबुल फजल भी बता रहा है, तो ये बात वेरीफाई हो जाती है। और वो सबसे फेमस कौन सा है? वो है चिश्ती सिलसिला। इतना क्लियर है भाई कंसेप्ट, समझ में आया कि नहीं आया? कुछ रिफॉर्म्स हो रहे हैं।
First we will देखेंगे, हम भी मुरीद हैं सर, ठीक है, thank you. <laughs> ठीक है, तो चिश्ती सिलसिला जो है वो देखने को मिल रहा है यहाँ पर, और इसका first, this is the famous one, सबसे ज्यादा जो है वो फेमस यही होगा चिश्ती सिलसिला। इसकी शुरुआत कहाँ से होती है, क्या होता है, जानने के लिए देख लेते हैं अगली स्लाइड। इसका फाउंडर जो है वो है Khwaja Abdul Chishti and that is belonging to the Herat. Herat कहाँ है? यदि आप थोड़ा सा अफगानिस्तान की ओर जाएंगे और यदि आप सेल्यूकस निकेटर वाली जो जगह पर जाएंगे तो सेल्यूकस निकेटर ने ये हेरात जो है दहेज में दे दिया था चंद्रगुप्त मौर्य को, यदि आपको याद होगा वो कहानी, करेक्ट है। तो that was the stories of the Herat and Herat it was the origin of the Chishti Silsila and Chishti Silsila that was started by the Abdul Chishti, Khwaja Abdul Chishti in the Herat. और इसे इंडिया में लाने का जो जो कंट्रीब्यूशन जाएगा, जो श्रेय जाएगा, that was that was Moinuddin Chishti. Moinuddin Chishti was the person who was uh, coming with this kind of the ideologies and he is going to settle down in the Ajmer. नाम तो सुना ही होगा। एंड अजमेर में जब ये जो है सेटल होते हैं तो अपने विचार, भाई देखो अब ये क्या करेंगे, ये बोलेंगे हिंदू मुस्लिम यूनिटी, करेक्ट है है ना। इसके अलावा क्या बोलेंगे, बोला म्यूजिक चलने दो, गाने दो, कव्वाली आने दो, ठीक है, जल चलने दो, ठीक है, आया है तेरे दर पर, हाँ हाँ भाई तेरे दर पर आजा, बिल्कुल आजा, मेरे दर पर आजा, ठीक है, हम आपके मुरीद, हम आपके that means, ठीक है, पीर। इस तरीके की बातें जब की जाएंगी तो लोग इनको फॉलो करेंगे कि नहीं करेंगे। जैसे आज की डेट में इंस्टाग्राम, जैसे आज की डेट में आपका फेसबुक, जैसे आज की डेट में ट्विटर पर चलता है, जब ये आइडियोलॉजीज डेवलप होती हैं तो लोग क्या करते हैं, फॉलो करने लगते हैं, ठीक है। अभी आपने कुछ दिनों पहले देखा था कि वो एक लड़की फेमस हुई, वो क्या बोल रही है, ये हम हैं, ये हमारी कार है और ये हमारी पार्टी हो रही है, ठीक है। और जब लोग देखते हैं कि बोला यार कितना बढ़िया है, ठीक है, तो हम इसको फॉलो कर लेते हैं। तो ये बात यदि कोई अच्छी बात उस जमाने में कहेगा तो लोग मोइनुद्दीन चिश्ती के कायल हो जाएंगे कि नहीं हो जाएंगे, मुरीद होंगे कि नहीं होंगे। और मुरीद होते ही वो क्या बन जाएंगे, उसके फॉलोअर बन जाएंगे और बगल से लाइक का बटन दबा देंगे। Got in my points? तो this is the basic concept behind the development of the Facebook and the Instagram. समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, तो लाइक का बटन दबा दिया गया है बहुत लोगों ने। क्यों? क्योंकि लोग जो है उनकी सिंप्लिसिटी में विश्वास करते हैं। वो वीडियो याद करिए कितने सिंप्लिसिटी के साथ उस जो बंदी ने जो है वो बात कर दी थी, हम भी उसके मुरीद हो गए थे। समझ में आया कि नहीं आया? They believe in the poverty and the simplicity. बहुत ज्यादा सिंप्लिसिटी में जो है लोग बिलीव करते हैं यहाँ के लोग। That means ये क्या बोलते हैं, बोला कोई गरीबी कोई दिक्कत नहीं है, बोला हम इसको भी इंजॉय करेंगे। बोला क्या सिंप्लिसिटी, बोला फटे पुराने कपड़े, बोला कोई दिक्कत नहीं, हम इसमें भी इंजॉय करेंगे। तो जो है उसमें एंजॉय करेंगे, यही हमारा कंसेप्ट है। क्या वो बोलते हैं, the position of the private property was considered as a hurdle in the development of the spiritual life.
हम कह सकते हैं कि संपत्ति जो पैसा है वो क्या कर रही है, वो एक क्या है, बैरियर है। वो बैरियर क्या है, आप गॉड से नहीं मिल सकते, you can not go with this kind of the that means कि संपत्ति को लेकर, पैसे को लेकर आप जो है वो गॉड के पास नहीं जा सकते। ऐसा कौन बोल रहा है? ऐसा चिश्ती बोल रहे हैं। और ये कंसेप्ट जो है यहां पर डेवलप होते हैं। I hope आपके और मेरे बीच में कोई बैरियर नहीं होगा, ठीक है, मतलब हम समझ रहे हैं ना मेरी बात, ठीक है। तो you are getting my voice, ठीक है। They are believe in the that they are not believe in the kind of the properties, पैसा वैसा ये सब चीजों से जो है वो आपको देख that means ठीक है, इसको मतलब विश्वास नहीं करते हैं। तो this is the basic concept behind the ideologies of the Chishti silsila. तो ये डेवलपमेंट, अब देखो ये एक बेसिक हुआ करता था, ये था, and they believe in the charity. जो कुछ भी है आपके पास वेल्थ, उसको दान कर दो, और दान करने से क्या होगा, आपको एक खुशी मिलेगी, आप करके देखिएगा आपको अच्छा लगेगा। ये कौन बोल रहे हैं? चिश्ती बोल रहे हैं। और इस तरीके से हम देखते हैं आज आज की डेट में तो क्या होता है, आज की डेट में तो आप देखिए अंबानी ये सोच रहा है कि भैया कि जो है एंटीलिया है, एंटीलिया जो है मैं हर जगह बना दूं, ठीक है। अडानी सोच रहा है कि वो हर सारे के सारे एयरपोर्ट में खरीद लूं, ठीक है। और बाकी बीजेपी भी मान नहीं रही है, वो वो सोच रही है कि यार मैं भी जो है वो छत्तीसगढ़ में सरकार बना लूं, ठीक है, बंगाल में भी बना लूं। हर व्यक्ति जो है इसी चीज के पीछे भाग रहा है। Got it my points, ठीक है। तो इनका ये मानना है सिंप्लिसिटी, पॉवर्टी कंसेप्ट, और ये विश्वास करते हैं इन सब चीजों में। चिश्ती सिलसिला क्या बोलते हैं, समा, आपने तो सर समा बांध दिया, हम तो आपके मुरीद हो गए, क्या मजेदार जो है म्यूजिक गैदरिंग है। And this music gathering is called the qawwali, we can see that. बहुत अच्छा समा बांध दिया है। और यहीं से हम देखते हैं डेवलपमेंट कव्वाली का। मेरे पास टाइम नहीं है, नहीं तो मैं यहाँ थोड़ा सा आप क्या है, मैं थोड़ा कुछ कुछ वीडियो यहाँ रखना चाहता हूँ ताकि और आज आसानी से जो है बढ़िया और बेहतर तरीके से समझा जा सके, ठीक है। मैं सोच रहा था यहाँ रणबीर कपूर है वो फाया गुम कर रहा है, ठीक है, यहाँ पर अकबर फाया गुम कर रहा है, ठीक है, और थोड़ा बहुत हम भी डांस वांस कर लेते तो ये क्या होता है, एक समा बांध देते हैं और ये चैप्टर हमें आसानी से समझ में आता है। I hope you all that means all points are going to clear, ठीक है। सारी की सारी चीजें जो है आपको यहाँ पर क्लियर हो रही होंगी। तो कंसेप्ट बहुत सारे हैं, ठीक है, और ये जो है क्लब जो डेवलपमेंट हो रहा है कव्वाली का। अब यहां से हम देखते हैं कि इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सूफी संत कौन कौन से हैं और इंपॉर्टेंट सूफी संत कौन से हैं। उनमें सबसे पहले नाम आता है मोइनुद्दीन चिश्ती, अजमेर वाले, ठीक है। इसके बाद हम देखेंगे उनके फॉलोअर आएंगे हमीदुद्दीन नागौरी, इसके बाद आएंगे बख्तियार काकी। देखिए कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, इनके बारे में हमने सुना है, इनके याद में हमने एक मीनार भी बना दी, और मीनार इतनी ऊंची बना दी कि जिसको हम कह सकते हैं कि एशिया की सबसे बड़ी ऊंची दीवार है, ठीक है, वो यूनेस्को की साइट में भी। इसके अलावा हमें देखने को मिलेंगे इनके फॉलोअर होंगे, वो होंगे आपके Gajshankar Baba Farid, and Baba Farid that was the person, ठीक है, that is believe that is present in the holy book of the Sikh, और सिख की होली बुक है उसका नाम है गुरु ग्रंथ साहिब, और गुरु ग्रंथ साहिब में भी इनके कंसेप्ट देखने को मिलते हैं। क्या वो बिलीव कर रहे हैं, that means क्या वो that means अलग अलग रिलीजन्स की बात कर रहे हैं। देखो सिख रिलीजन अलग है, मुस्लिम धर्म अलग है, लेकिन उन दोनों की विचारधारा यहाँ मिल रही हैं और बाबा फरीद के कंसेप्ट आपको गुरु ग्रंथ साहिब में देखने को मिलेंगे। और ऐसा भी कहा जाता है कि बाबा फरीद ने ही जो है फाउंडेशन रखी थी हरमिंदर साहिब, जिसे आज की डेट में हम गोल्डन टेम्पल के नाम से जानते हैं। नाम तो सुना ही होगा आप लोगों ने, शायद इसकी चमक तो देखी होगी। निजामुद्दीन औलिया, ये वही है जो बाबा से क्या कर रहे थे, ठीक है, ये वही है जो है कह रहे थे कि पंद्रह लाख आएंगे सबके अकाउंट में आएंगे, काला धन आएगा, और बाद में कह रहे थे तीस रुपए का पेट्रोल हो जाएगा, लेकिन कुछ ना हुआ, ठीक है। ये ऐसे वाले हम समझ लेते हैं, ठीक है, कहीं ना कहीं जो है पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट ले रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, he was interrupted in the politics, ठीक है। अब देखो ओरिजिनली क्या था, नहीं था, लेकिन धीरे धीरे चेंज हुआ कि नहीं हुआ कंसेप्ट, ये होता है भाई। बाबा रामदेव क्या कर रहे थे, ठीक है, घाघरा पहन के क्या कर रहे थे, ठीक है, आपका वो काला धन वाली बात कर रहे थे, और काला धन जो है वो आया नहीं, पंद्रह लाख आए नहीं, ठीक है, और सरकार आ गई बीजेपी की। फिर उसके बाद बोल रहे हैं सरकार को थोड़ा बहुत पैसा <laughs> खर्च करना पड़ेगा, ठीक है, थोड़ा थोड़ा शेर पाला है तो क्या होगा, थोड़ा उसका खर्चा पानी उठाना ही पड़ेगा। तो ये ये थोड़ा सा कंसेप्ट आप देख सकते हैं, ये हमारे बाबा रामदेव हैं ऐसा हम कह सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद आएंगे, इसी से जुड़े हुए हैं इनके गुरु हैं, वो हैं आप जो इनके वो Amir Khusro. And Amir Khusro, that was the person who was present in the court of the Balban as well as in the Alauddin Khilji, सबके दरबार में होगा और ये कहानी कहेगा, that means ठीक है, बहुत सारी जो है कहानी देखने को मिलेगी इनके बारे में। Sheikh Salim Chishti, Sheikh Salim Chishti that was nothing but he was the person, ठीक है, behind the birth of the Jahangir. ये वही व्यक्ति होगा जो जहांगीर के जन्म के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा और इनकी जो आपको देखने को मिलेगी जो दरगाह, दरगाह that means वो उनका जो प्लेस होता है, टॉम जिसको होता है, वहां आप देखने को मिलेगा Fatehpur Sikri, that is in Agra, ठीक है, और आगरा वाले भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। तो मेरी बात समझ में आई कि नहीं आई? तो एक बेसिक कंसेप्ट हमने देख लिया है चिश्ती का, और चिश्ती का हमने बेसिक कंसेप्ट देखा और किस तरीके से ये आते हैं वो हम थोड़ा थोड़ा देख रहे हैं, ठीक है। इतना डिटेल में वहां नहीं दिया हुआ है आपका जो एनसीईआरटी जो हम जिसको फॉलो कर रहे हैं, बट एक बेसिक कंसेप्ट आपको समझ में आया होगा। I hope आपको ये क्लियरिटी होगी। एक बार आप उसको पढ़ना थोड़ा सा एनसीईआरटी के थ्रू यदि होगा, और ये मैं आपको जल्दी भेज दूंगा तो कोई दिक्कत नहीं होगी मेरे हिसाब से। तो बेसिक कंसेप्ट आपका डेवलप हो जाएगा और वो सारी चीजें आपको वहां पर क्लियर समझ में आ जाएंगी। कल आगे आने वाली क्लास में we will discuss the Chishti साहब, नागौरी साहब, थोड़ा काकी साहब, ठीक है, और बाबा फरीद और निजामुद्दीन औलिया, ठीक है, हानुस्त दिल्ली दूरस, ठीक है। तो दिल्ली अभी दूर है हमारी भी, ठीक है, क्योंकि आपका अभी थोड़ा सा बाकी है, मतलब modern history हमारा अभी बाकी है, तो ये इस तरीके से थोड़ा थोड़ा डेवलप करेंगे। फिर इसके बाद यही चिश्ती मेन है, बाकी हम थोड़ा भक्ति मूवमेंट को समझ लेंगे। That's all for the day, ठीक है, आज के लिए इतना ही काफी है। सुरक्षित रहें, घर पर रहें, मजे करें, ठीक है। Take care, bye bye.